भोपाल में वर्चेस्व की लड़ाई को लेकर खूनी संगर्स जारी है एक बार फिर अपना वर्चेस्व कायम करने को लेकर शहर के दो गुटों में खूनी संगर्स हो गया जिसमें एक पक्षे के युवक की तीन उंगलिया कड़ गई गायल योग को इलाज के लिए भोपाल के एक नीजी अस्पताल में भरती करवाया गया है जानकारी के मुताबिक शहर के अशोका गार्डन इलाके में इस्तित 80 फीट रोड पर हिस्ट्री शीटर बदमास लल्लू रईस के बैटे इमरान और कुख्याद गुंडे शादाब कु सुष्णा के बाद उनके साथियों ने लल्लू के घर फाइरिंग कर दी हालाकि पुलिस ने फाइरिंग की घटना से इनकार किया है भावपाल से ताहिर खान किरिब करीब रात को साड़ी ग्यारा बजे नवाप्ट टीश्टाल के सामने गली है लक्षमी गंजी स्कूल के सामने वहाँ पर यह अनस बैठा था और आयान की भी दोस्त थे तो इनकी आपस में कुछ बात्चीत हुई बात्चीत में उनने का तू आज कल जादा उड़ रहा उनन भी रहाई से अक चूरी निकाली और जाएं अनस ने उस चूरी को पकड लिया तो चूरी पकड़ा तो उस ने आयान ने उस चूरी में को खीच लिया खीच तो इसकी बाइं ने की फोरेcot के लटक वह यह उली कटके अलग हो गई थी, तो फिर वो हम लोग सूचना मिली गए हो उसको ततकाल अस्पताल भिजवाया, उसने का हम चिरायू मिलाज कराएंगे तो उसको चिरायू भेजा, रात में फिर फाई यार हुई है पांच लोगों खिलाब, जिसमें अमान है, इमरान है, इमर नहीं, फाईर की, वहां कोई ऐसी घटने ही नहीं हुई फाईर की, पता नहीं कहां से फो आउड रही फाईर की, क्योंकि पुलिस मोके पे थी, और पहले इनको एक बार वहां से भगा चुकी थी, बिर भार उनको भगा चुकी थी, यह दुबारा फिर इकट्ठा हुए है, तो ऐसा फाईर की तो कोई ऐसी नहीं है, चुरी यह लाया था, रईस रलू का लड़का, इमरान, जैसा उसने बताया है, कि इमरान ने इसको चुरी दी थी, आयन ने मारा है, और उसमें के वज़ा इसका जो अनस है, अनस भी बदमास है, इसका भी रिकार्ड है वहां, और यह आयान लोग भी अपने को मानते हैं, तो इनका कहना था कि आजकल तू जादा उड़ रहा, उनने का तू जादा उड़ रहा, बस इसी तू-तू मैमे में हो गई, पहले से हमारे इधर तो भी ऐसी कोई सूचना नहीं थी, कि इनकी आपस में कोई है ना, ऐसी कोई रिपोर मुआू आटको हाए, पहले से हमारे रहा हाirmता किma बाहारे इसो को ऐसाने को नहीं तू आख़ रहा उनकी कोई से हमारे ओादा़ वाले तूम